यूलिन िरन्स वेलकम टो म् माय यूट्यूब चैनल सी बिंग इन्डस्टी से रिलेटब सी फेरर से रिलेटब आज बहुत बड़ा दिन है सी फेरर डे है और सी फेरर डे की हार्दीक सुख कमना है हमारे सारे सी फेरर साथ हों के लिए दोस्तों के लिए सीनियर्स के लिए जुनियर्स के लिए हादिक सुप्राएं हाप हैपी सी फेरा दे आप लोगों की कड़ी मेहनत है जो की हम और देश देश विदेश जो है अपने जगह पे है आप लोगों की कड़ी मेहनत के लिए आप लोगों को बहुत बहुत ध उसकी कड़ी में एक और वीडियो को मैं एड़ कर रहा हूं How to update your passport on your dg profile step by step चलिए देखते हैं come to the point let's start तो चलिए दोस्तों हम आते हैं अपना mozilla firefox open करते हैं mozilla firefox पे जाके dg shipping लिखके enter करना है डिजी shipping लिखके enter किए enter करने के बाद आपको एक option आता है डिरेक्टरेट जेनरल ऑफ shipping government of India इस पे click करेंगे इस पे click करते हैं तो यह आपका जो है dg shipping का जो है home page कुलता है home page होने के बाद आप e-governance में जाके यहाँ पे click करनेंगे e-governance में जाएंगे तो यहाँ पे user id और password का option आएगा जो की आपको डालना है मैंने भी user id और password डाला है और उसके बाद आपको जाना है update seefarer profile आप जैसे ही update seefarer profile पे click करेंगे तो आपके सामने एक यह option खुलेगा जिसमें यहाँ पे seefarer details, seefarer details, यहाँ पे educational details, professional training certificates, documents click here to profile view and view and print your profile master checker और उसके बाद seefarer details, service details, e-learning details, mailbox, cop and main menu show करेगा यहाँ आपका passport upload करना है तो आप documents में जाएंगे and request to add more update existing passport details पे click करेंगे ठीक है जैसे ही आप request to add update passport details पे click करते हैं यहाँ आपका drop down करना है add a new passport और update existing passport अगर आपको पुराने passport को update करना है तो update existing passport पे जाएंगे और option आएगा अगर new passport के लिए click करते हैं तो उसके बाद आपको यहाँ पे continue करना है आप ऐसे continue करेंगे तो यहाँ passport number आएगा, issue date आएगा, issue date आएगा, validity आएगा और यहाँ से आप browse करेंगे passport की एक copy और उसके बाद submit करेंगे आपका जो है passport जो है, submit जैसे करेंगे आपका passport request जो है, dg shipping के पास चला जाएगा और उसके बाद जो है, आपका जो है passport जो है, show करने लगेगा, तो आप यहाँ पे जा सकते हैं, authorized documents में जाएगे, ता आप नीचे देखेंगे, कि यहाँ पे आपका जो है passport जो है, यहाँ पे updated है तो यह बहुत ही easy process है, आपका passport, dg profile पे update करने के लिए, तो दोस्तों आप मुझे बताइए कि यह video कैसा लगा, और आप मुझे comment कीजिए, अगर आपको सयोग चाहिए, तो comment कीजिए, और मैं निशूल का आपका सयोग करने के लिए तत्पर हूँ, ready हूँ, Monday to Friday, Saturday, Sunday में आप मुझे काम ले सकते हैं, free of cost, तो thank you दोस्तों, thank you for watching my YouTube channel and please share, subscribe and like, thank you, thank you very much